सूडान में संग्राम जारी है। कब कहां से किसकी मौत उड़ती हुई आ जाए कोई नहीं कह सकता। मौत के इसी साए में भारतीय भी फंस गए, लेकिन विदेश में मुसीबत हो और देश मुंह फेर ले, ऐसा भारत तो नहीं कर सकता। हुआ भी वैसा ही। भारतीयों को बचाने के लिए भारत ने तुरंत ऑपरेशन कावेरी चलाया, जिसके बाद शुरू हुए रेस्क्यू ऑपरेशन का असर भी दिखने लगा। इस ऑपरेशन के लिए भारत सरकार की तरफ से केंद्रीय मंत्री मुरलीधरन खुद सऊदी पहुंचे, जिसकी तस्वीरें भी सामने आई हैं। बताया जा रहा है इस पूरे ऑपरेशन पर पीएम मोदी खुद नजर बनाए हुए थे और शायद यही वजह रही कि मौत के मुंह से लौटे भारतीयों ने देश के साथ-साथ पीएम मोदी के लिए भी जमकर नारे लगाए। आपको बता दें, 360 भारतीय नागरिकों को लेकर भारत का विशेष विमान सऊदी अरब के जेद्दा से दिल्ली पहुंच गया। जैसे ही भारतीय नागरिक सूडान से दिल्ली पहुंचे, उनकी जान में जान आई। उसके बाद उन्होंने जमकर भारत माता की जय, भारतीय सेना जिंदाबाद, पीएम नरेंद्र मोदी जिंदाबाद के नारे लगाए। इसी बीच केंद्रीय मंत्री मुरलीधरन ने ट्वीट किया, जेद्दा हवाई अड्डे पर 360 भारतीयों को नई दिल्ली जाने वाली फ्लाइट से विदा करते हुए खुशी हो रही है। वो जल्द ही मातृभूमि पहुंचेंगे, अपने परिवारों के साथ फिर से जुड़ेंगे। ऑपरेशन कावेरी के तहत सरकार सूडान से भारतीय नागरिकों को निकालने और उन्हें सुरक्षित घर लाने के लिए लगातार काम कर रही है। वहीं सुरक्षित लौटे भारतीयों ने भी अपनी आप बीती बताई। मीडिया से बात करते हुए सूडान से लौटे एक भारतीय नागरिक सुरेंद्र सिंह यादव ने कहा, मैं वहां एक IT परियोजना के लिए गया था और वहां फंस गया। दूतावास और सरकार ने भी बहुत मदद की। जिद्दा में लगभग हजार लोग मौजूद हैं। सरकार तेजी से निकासी का काम कर रही है। सूडान से लौटे एक अन्य भारतीय नागरिक ने बताया, भारत सरकार ने हमें समर्थन दिया, ये एक बड़ी बात है कि हम यहाँ सुरक्षित पहुंच गए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक था। मैं पीएम मोदी और भारत सरकार को धन्यवाद देता हूँ। बता दें, इससे पहले आईएनएस सुमेधा 278 भारतीयों को वहां से जिद्दाह तक उतार चुका है। भारत ने अब तक सूडान से कुल 670 भारतीय नागरिकों को निकाला है। हालांकि इस बीच जिन लोगों को ऑपरेशन कावेरी के बारे में नहीं पता, उन्हें बता दें ऑपरेशन कावेरी क्या है। सूडान में करीब 10 दिन से चल रहे संघर्ष के बीच दोनों पक्ष संघर्ष विराम को सहमत हुए। बहत्तर घंटे का ये संघर्ष विराम 24 अप्रैल की आधी रात से शुरू हुआ। इस बीच भारत ने अपने लोगों को वहां से सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने बताया कि ऑपरेशन कावेरी के तहत सी वन थर्टी की दो फ्लाइट क्रमशः 121 और 135 यात्रियों को लेकर सऊदी अरब में जेद्दाह में लैंड की हैं। वहीं अब भारतीय नागरिक अपने देश लौटने लगे हैं। बहरहाल भारत लौटते ही इन लोगों की खुशियां उन लोगों के लिए बड़ा सबक हो जाती हैं जो भारत में रहकर भारत को कोसने का काम करते हैं, क्योंकि ना सिर्फ मौजूदा वक्त में बल्कि कोरोना जैसे मुश्किल दौर में भी भारत ने कभी भी प्रवासियों को अकेला नहीं छोड़ा।
VK News राष्ट्र के नाम।